Hi everyone, welcome to my channel Naturence Beauty World. कैसे हैं आप सब? आप सीख रहे हैं मेरे चैनल से बेसिक टू professional makeup. तो यहाँ makeup में आप सीखेंगे आज Dark Skin पर makeup. ये मेरी क्लाइंट है और सामने आपके मैं रियल दिखाना चाहती थी कि Dark Skin पर किस तरीके से कर सकते हो आप। तो मेरी क्लाइंट पर ही कर रही हूँ मैं, अपने फेस पर आपको फिर दिखा दूंगी कि फाउंडेशन के से किस तरीके से करें। ये कंप्लीट है कलर करेक्शन के साथ, प्रोफेशनल तरीके से, affordable makeup product के साथ है। अगर आप स्टार्टिंग करें makeup की, आप सीखना चाहते हैं तो ये प्रोडक्ट लेके बहुत अच्छे तरीके से स्टार्टिंग कर सकते हैं, सीख सकते हैं। वीडियो को स्किप मत करिएगा, बिल्कुल डिटेल में बताऊंगी, प्रोडक्ट के साथ दिखाऊंगी, काफ़ी अच्छा लगेगा आपको। और मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी क्लाइंट को मैंने इनकी 10 साल पहले वेडिंग में makeup किया था और अब मैं करूँ इनकी भाई की वेडिंग में makeup इनका। और मैं चाहती थी रियल पे दिखाऊँ। तो जब भी आप makeup करने जाते हैं तो आप सबसे पहले अपने क्लाइंट की स्किन देखेंगे। मेरे क्लाइंट की स्किन नॉर्मल है और सबसे पहले करेंगे स्किन केयर। जितना भी मैं स्किन केयर के लिए प्रोडक्ट यूज़ करूँगी सभी गुड वाइब्स का अफोर्डेबल रेंज में है और टेन परसेंट और ज़्यादा ऑफ मिल जाता है आपको अगर आप मेरा कूपन कोड इस्तेमाल करते हैं। मेरा कूपन कोड है गेट हंड्रेड और जितने प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। सबसे पहले फेस वॉश करेंगे करेंगे। फेस वॉश के लिए मैंने लिया गुड वाइब्स का फोमिंग फेस वॉश और उसके बाद भी आप क्लींजर जरूर लगाएंगे। आप ये ना सोचें कि आपने फेस वॉश कर लिया और आप क्लींजर ना लगाएं। क्लींजर हमारी स्किन की जितनी डस्ट होती है उसको तो रिमूव करता करता है, हटाता है, साथ में बहुत अच्छा सा मॉइस्चराइज भी करता है हमारी स्किन को, तो इसलिए क्लींजर भी यूज़ करेंगे। नंबर हमारा टोनर। टोनर हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है, ओपन पोर्स को बहुत छोटा करता है और स्किन में एक बहुत अच्छा ग्लो लेके आता है। तो यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ मैं गुड वाइब्स का ग्लो टोनर। नंबर थर्ड पे आ जाता है हमारा मॉइस्चराइज़र। मॉइस्चराइज़र भी मैं यूज़ कर रही हूँ गुड वाइब्स का ही, जो कि आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करेगा, साथ में काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग आपके makeup को करेगा और ड्राइनेस भी नहीं आने देगा आपके फेस पे। अगर आपके क्लाइंट की स्किन ड्राई है तो आप सीरम का भी इस्तेमाल ज़रूर करें। और उसके बाद नेक्स्ट ले लेंगे आप लिप बाम। लिप बाम मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ स्टे निविया का, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद बारी आ जाती है हमारे प्राइमर की। तो स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं बिल्कुल, और वीडियो थोड़ा लॉन्ग हो जाएगा बट ज़रूर देखिएगा पूरा। प्राइमर लगाएंगे। प्राइमर हमारे makeup का मेन बेस होता है। अगर आप प्राइमर नहीं लगाएंगे तो ओपन पोर्स में आपको प्रॉब्लम होएगी, स्किन कहीं से फटी फटी है तो उसमें प्रॉब्लम होएगी, तो ज़रूर लगाएगा। यहाँ पर आ जाता है हमारा कलर करेक्शन। स्किन में आपने देखा माउथ एरिया थोड़ा डार्क था, आईज पे थोड़ा डार्क था, तो वहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ स्टेक्यू की या NY Bae, आप कोई भी ले सकते हैं, दोनों में आपको कलर करेक्शन अच्छे मिल जाते हैं। जैसा देख सकते हो मेरे हाथ में दो हैं, ये NY Bae का है, स्टिक में मिलता है आपको और वो आपको छोटे से बॉक्स में मिलता है। उसमें तीन है, ये सिंगल है बट काफ़ी क्वांटिटी है इसमें। तो मैंने लिंक इन्हीं के अकॉर्डिंग आपको बिल्कुल दिए हुए हैं। ये ऑरेंज कंसीलर है, ऑरेंज करेक्शन कर रही हूँ मैं यहाँ पर क्योंकि इनका माउथ एरिया थोड़ा डार्क है और आइज़ एरिया डार्क है। अगर आपका थोड़ा लाइट है तो आप येलो भी कर सकते हैं। और यहाँ पर बिल्कुल स्किन के अकॉर्डिंग ही चल रहे हैं, उसी तरीके से सिखा रही हूँ। बेसिक टू प्रोफेशनल सीख रहे हैं आप। बेसिक में हम सीधा फाउंडेशन से करना बताते हैं, मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपको सिखा दूंगी अगर आप लोगों को नहीं आता है तो। उसके बाद इसको कवर करने के लिए ऑरेंज के ऊपर थोड़ा सा मैं ले रही हूँ हल्का सा डार्क, जो हमें एक किट में मिल जाता है। अगर आपके पास यही नहीं है, थोड़ा सा येलो में है तो मैंने आपको स्क्रीन पर दिखा दिया है, आप वही लीजिएगा, आपको कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी। सभी प्रोडक्ट मैंने उसी के अकॉर्डिंग सेलेक्ट किया क्योंकि मेरे पास थोड़े प्रोडक्ट अभी ख़त्म थे। और पूरा जहाँ पर भी आपको डार्क एरिया दिख रहा है और आप सोचेंगे मैंने येलो पूरे फेस पर क्यों लगाया, क्योंकि इनका पूरा स्किन का कलर जो है वो डार्क है। इतना डार्क नहीं है कि हमें ऑरेंज पूरे पे लगाना पड़े। जहां आपको डार्क नज़र आएगा वहां ऑरेंज लगाएंगे और उसको कवर करने के लिए आप फिर येलो लगाएंगे पूरे फेस पर, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। और लगाने के बाद जब भी आप कलर करेक्शन लगा रहे हो तो आप उसको रगड़ के नहीं हटाएंगे, आप उसको डैप डैप करके सेट करेंगे क्योंकि हम अपने डार्क एरिया को कवर कर रहे हैं। कई बार आप कहते हैं मेरा makeup केकी हो गया, पैची हो गया, या वहाँ से कवर नहीं हुआ मेरा डार्क एरिया, तो बस यही होता है कि आप रगड़ते हैं तो कवर नहीं होता है इस तरीके से। इसके बाद आ जाएंगे अपने आइज़ पर। आइज़ पर एक अच्छा सा बेस बनाएंगे जिससे आपकी आईब्रोज जो है वो उभर के आ जाए। ये प्रोफेशनल तरीके से में है, आप प्रोडक्ट बहुत अच्छे लेंगे तो इसमें और ज़्यादा अच्छी आपको मिलेगी। तो यहाँ पर मैं affordable makeup कर रही हूँ तो वैसा ही आपको दिखाई भी देगा। और यहाँ पर कंसीलर आप फेयर ले सकते थे, मैंने मीडियम ही लिया है, आइवरी यूज़ कर लें अगर आप थोड़ा सा ब्राइट करना चाहते हैं। ये नेचुरल है, वैसा makeup कर रही हूँ मैं, तो इसीलिए ब्राइड के आप आइवरी यूज़ करें। और ये देख सकते हैं कितने अच्छे बेस हैं, ये NY Bae के लिक्विड है। आपको इसमें तीन में रेंज मिल जाती हैं, NY Bae runway, NY Bae medium जो अट्ठासी रुपये का आता है हमारा, और ये है NY Bae का ही लिक्विड। तीनों ही बहुत अच्छे हैं और लिक्विड तो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है इसका। अगर येलो कलर करेक्शन आप यूज़ करते हो बहुत अच्छी कवरेज है उसकी। तो ये देख सकते हैं कितना अच्छा आई बेस बन जाएगा। इससे क्या होता है, अगर आपकी आईज डार्क है ना तो आपको आई शेडो अच्छी नहीं लगेगी, बट आप इस तरीके से कवर करके करेंगे तो आपको आई शेडो का कलर उभर कर मिलेगा। तो इस तरीके से करेंगे और आपकी आईब्रोज जो है वो भी उभरी नजर आएगी। और इसके बाद ले लेंगे Purplle का Compact Powder, उससे अच्छे से सेट करेंगे ताकि आपके कंसीलर में लाइन ना आए। अगर आपके कंसीलर में लाइन आ जाती है तो वो आपको अच्छा नहीं लगेगा और वहाँ से आई शेडो भी अच्छे से नहीं लगेगा।
इसके बाद करेंगे आप आईब्रोज़ को डिफाइन। आईब्रोज़ को डिफाइन करने के लिए हमेशा ध्यान रखिएगा कि सेंटर से शुरू करिएगा और लाइट, जैसी लाइट आईब्रो है तो मैंने देखा आपने कि ब्राउन कलर यूज़ किया है, अगर डार्क होती तो मैं ब्लैक करती। तो छोटी छोटी चीज़ों का ज़रूर ध्यान रखेंगे। और आप सीख रहे हैं मेरे चैनल से और फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरी और भी 600 वीडियोज़ हैं, उनको भी देखिएगा अगर आप सीखना चाहते हैं। आप फर्स्ट टाइम देखते हैं तो आप बोलते हैं कि आपका एक ही वीडियो है, मुझे और नहीं मिल रहे हैं। बहुत सारे वीडियो हैं, आप उनसे अच्छे से सीख सकते हैं, बिल्कुल डिटेल में बताती हूँ। और यहाँ पर ये देख सकते हैं बहुत ही कम बजट की आई शेडो पैलेट है, मैंने आपको दिखाया भी था। तो इसमें से किसी ने कहा था कि इसके रिजल्ट अच्छे नहीं है, बट बिल्कुल सामने आप देख सकते हो, जबकि मैंने अभी अपनी ब्रश को वेट भी नहीं किया हुआ है। तो आप सोचिएगा कि वेट करके कितने अच्छे रिजल्ट आएंगे। और मैंने लिंक में भी आपको मिस रोज़ की दे दिया, आप वो भी चेक कर सकते हैं। अफोर्डेबल रेंज में काफ़ी अच्छी हैं और कलर आप देख सकते हो कितना अच्छा आ रहा है। मैंने इनकी साड़ी से मैचिंग करके कलर लिया है और हाईलाइटिंग एरिया पर पहले ही लगा दिया है। मैं सिंपल वे में भी आपको बताती हूँ, कई बार आप जल्दी जल्दी में makeup करते हैं तो आपको किस तरीके से करना है। हाईलाइट हाईलाइटर आपको दोबारा नहीं लगाना पड़ेगा अपने ब्राउन एरिया पर, तो आप इस तरीके से पहले लगा लीजिएगा और कलर देख सकते हैं। और दोबारा भी मैं इसी में से ले रही हूँ। फिंगर से क्या होता है, हमें जो शिमरी शेड होते हैं ना उनका टेक्सचर अच्छा लगता है और वो अच्छे से दिखाई भी देते हैं हमारी आइज़ पर। अगर आप ब्रश से लगाएंगे तो अच्छे से नहीं दिखेंगे। और दोबारा से एक बार कलर, दोबारा से आई शेडो एक बार ज़रूर करेंगे जब आप शिमरी शेड लगा देते हैं। और ब्रश भी मैं वही ले रही हूँ जो मैंने अपने आप को दिखाए थे वीडियो में, बिल्कुल नॉर्मल बजट के ही। और ये देख सकते हैं कितना सिंपल और अच्छा आई शेडो लग रहा है। और दोबारा से आप चाहते हैं आपका हाइलाइटर कहीं ना कहीं कम लग रहा है तो आप अपनी फिंगर की हेल्प से दोबारा लगा लीजिएगा। और देख सकते हैं I look एकदम सिंपल होते हुए काफ़ी अच्छा लगेगा। और प्रोडक्ट लॉन्ग लास्टिंग है, ऐसा नहीं कि प्रोडक्ट लॉन्ग लास्टिंग नहीं है। और ये लाइनर तो आप अगर यूज़ करते होंगे आपको पता भी है कि कितने टाइम स्टे करता है, वाटर प्रूफ है, लॉन्ग लास्टिंग है और ब्रश भी काफ़ी अच्छा है। ये है स्टे केयर का Badass Eyeliner और आप देखेंगे कितनी इजीली चलता है, इसकी ब्रश भी काफ़ी अच्छी है। आप विंग्स वगैरह निकालना चाहते हैं अपने अकॉर्डिंग निकाल सकते हैं, मैं आपको थोड़ा सा निकाल के दिखाती हूँ, काफ़ी अच्छा लगेगा। और सबसे पहले आप जब makeup शुरुआत कर रहे हैं तो लाइनर कैसे लगाएं, कंसीलर कैसे लगाएं, लिपस्टिक कैसे लगाएं, तो वो वीडियो भी मैंने अपलोड किए हुए हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो आप उन वीडियो को ज़रूर देखिएगा। बारह वीडियो हैं पहले भी, अभी के जो स्टार्टिंग की है, और फिर आइएगा इस वीडियो पर। तो यहाँ पर देख सकते हैं अब इन मेरा आइज़ makeup दोनों में ही हो गया है। और उसके बाद मैंने लिया है NY Bae का ही थोड़ा सा डार्क, इनकी स्किन से मैच करते हुए ले रही हूँ बिल्कुल, क्योंकि हमने कलर करेक्शन पहले कर ली थी। और मेरा हाथ थोड़ा स्पीड में चल रहा है क्योंकि वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाती है अगर मैं स्पीड नहीं लगाती तो, और मैं कट करती तो आपको ये लगता कि वीडियो बीच में से कट की हुई है, तो मैंने बिल्कुल कुछ भी नहीं किया है। और यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से कर लेंगे। और जहाँ पर आपका आइज़ का डार्क एरिया होगा ना नीचे, वहाँ पर आप एक बार कलर करेक्शन दोबारा करेंगे, वो भी डार्क से कर सकते हो क्योंकि ऑरेंज से हमने कर दी थी। स्किन के अकॉर्डिंग ये कलर चूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैं एकदम आप देखेंगे makeup को बिल्कुल वाइट नहीं करूँगी, मैं नेचुरल लेके ही चलूँगी ताकि इनके हाथ, इनकी बॉडी और फेस अलग अलग ना हो। और ये शेड मैंने जितने भी यहाँ पर लगा रही हूँ, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बिल्कुल वही चेक कर करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, आप इजीली परचेज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैं थोड़ा सा फेयर शेड ले रही हूँ, NY Bae के भी दिए हुए मैंने तीनों, और ये लिक्विड है, लिक्विड में भी ले सकते हैं। लिक्विड वाले बहुत अच्छे हैं, मैंने इन पे रियल ब्राइड पे भी किया हुआ है, वो makeup भी आप देख लीजिएगा। बट ऐसा नहीं है कि आप अपनी ब्राइड से बारह तेरह हज़ार ले लें, आप फिर उनको ये makeup दें, तो प्राइस के अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं makeup. और आप सीख रहे हैं तो भी आप देख सकते हैं आप कि, कितना अंतर होता है हर चीज़ में। बट सीखने के लिए भी और करने के लिए भी काफ़ी अच्छे हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हो हाईलाइटिंग पार्ट पे मैंने थोड़ा सा फेयर दिया है। और हाईलाइटिंग पार्ट आप देख, किसी ने मुझसे क्वेश्चन किया था कि मैम आप कंफ्यूज कर रहे हो, ये हाईलाइटिंग है या कंसीलर है कलर करेक्शन। हमारे सभी जितने भी हमारी स्टिक होती हैं सभी कंसीलर होती हैं, बट कंसीलर में हमें कॉन्ट्यूर, कलर करेक्शन, शेड अलग दिए जाते हैं, तो उन्हें वही कहते हैं हम कलर करेक्शन और कॉन्ट्यूर। तो मिलते हमें सभी कंसीलर में ही हैं, तो आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। जो हाईलाइटिंग पार्ट पे वो हमारा फेयर है, और जिनसे कलर करेक्शन किया वो डार्क थे, अलग शेड थे, हैं तो सभी कंसीलर। और इस तरीके से आप लगा लेंगे। उसके बाद जब भी makeup को करते हैं तो थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा लगता है तो अपने पॉलिशिंग ब्रश से हटाएंगे ज़रूर, जिससे जितना भी प्रोडक्ट आपको एक्स्ट्रा दिखता है हट जाता है। उसके बाद makeup को सेट कर लेंगे इस तरह। और हमारी सभी टेक्निक अलग अलग होती हैं जो आप देखते जाएंगे मेरी वीडियो में कि आ, कैसे कैसे करते जाना है। और यहाँ पर देख सकते हैं makeup को सेट कर दिया है अब मैंने अपने कॉम्पैक्ट पाउडर से ही। और यहाँ पर अब ले लेंगे लूज़ पाउडर। ये है क्योंकि का लूज़ पाउडर बहुत ही स्मूथ है, काफ़ी अच्छा लगता है मुझे। आप, मैं ऐसा नहीं कहना चाहूँगी कि क्रायोलान का ज़्यादा बेस्ट है, जो प्राइस है ना, प्राइस के अकॉर्डिंग क्रायोलान से भी अच्छा मुझे यही लगता है, क्योंकि बहुत स्मूथ और काफ़ी अच्छा है। और तो इस तरीके से थोड़ा सा एक्स्ट्रा लगा लीजिएगा यहाँ पर, ताकि आप आइज़ में ग्लिटर वगैरह कुछ भी लगाते हैं तो वह यहाँ पर ना गिरे, और गिरे तो अच्छे से क्लीन हो जाए। और यहाँ पर दोबारा से अपना ऑरेंज शेड उठाएंगे और इस तरीके से लोअर लैश पे लगा देंगे। देख रहे हो आइज़ का लुक कितना अच्छा आ रहा है, थोड़ा सा शेड अगर नीचे भी दिखाई दे रहा है उस टाइप का, दोनों आइज़ में इसी तरीके से कर लेंगे। और सभी कुछ आप देख रहे हो बिल्कुल अफोर्डेबल है, और रिजल्ट भी आप वीडियो में ही देखेंगे। तो मैं कोई भी चीज़ आपको फेक नहीं दिखाती हूँ, बिल्कुल सही दिखाती हूँ, और ताकि आपको नुकसान भी ना हो या आप सीख रहे हैं तो आपको कुछ भी ऐसा दिखाई ना दे मेरे चैनल पर। और ये देख सकते हैं, और फ्रंट में भी थोड़ा सा शिमर लगा लेंगे वापस से यही वाला। और उसके बाद ले लेंगे अपना वाइट काजल, Purplle का वाइट काजल है, काफ़ी अच्छा है, एक ही बार में काफ़ी अच्छा लगता है। और देख रहे हो मैं हर वीडियो में अपना यही दिखाती हूँ। हाँ, आप थोड़ा सा शिमरी में लेना चाहते हैं तो वो मैं अपनी प्रोफेशनल और ज़्यादा वीडियो करूँगी थोड़े से वैसे प्रोडक्ट्स है तो उनमें दिखाऊँगी आपको एले गर्ल का कि उसमें भी कैसे रिजल्ट है। उसके बाद आइज़ में आपको प्रॉब्लम होती है कई बार कि मेरा काजल फैल जाता है, तो ऐसे बहुत सारे लॉन्ग लास्टिंग काजल हैं। बट यहाँ पे मैं आपको एक ऐसा जेल लाइनर दिखाना चाहती हूँ जो बहुत ज़्यादा अच्छा है, लॉन्ग लास्टिंग है, वाटर प्रूफ है। यह है Purplle का जेल लाइनर और जेड ब्लैक है। इसका जो कलर है ना वो जेड ब्लैक है। आपने देखा होगा कईयों में बिल्कुल नेचुरल ग्रे ग्रे से होते हैं तो मुझे पसंद नहीं आते हैं, और ये काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग है तो फैलेगा भी नहीं। और इस तरीके से आइज़ में लगा लेंगे, छोट कम विंग्स के साथ किया है मैंने आइज़ makeup, ताकि ज़्यादा ओवर भी ना लगे और नेचुरल भी लगे। और आई शेडो भी बिल्कुल नेचुरल लगाती हूँ मैं, ज़्यादा डार्क नहीं करती हूँ, क्योंकि आपको सिखा रही हूँ तो ऐसा नहीं है कि मैं बिल्कुल डार्क डार्क कर दूँ ताकि आपको वीडियो में नजर आए, क्योंकि मेरी क्लाइंट है मेरे, तो मैं नहीं चाहती कि वीडियो के चक्कर में उनके साथ कुछ ऐसा हो जाए। और आपने देखा होगा मेरी सारी ब्राइड भी आ, मैं बिल्कुल रियल makeup ही दिखाती हूँ और नेचुरल जो करती हूँ वही दिखाती हूँ आपको। आईब्रोज़ पर भी एक बार मस्कारा कर लेंगे और आई लैशेज़ पर भी इस तरीके से, और अपनी स्पूली लेंगे, स्पूली की हेल्प से अच्छे से सेट कर देंगे। और आईब्रोज़ भी देख रहे हो मैंने बिल्कुल नेचुरल रखी हुई है। और अब यहाँ पर मैं कॉन्टूरिंग नहीं करूँगी, मैंने ब्राउन्जर यूज़ किया है। आप पूछते हैं कि कॉन्टूरिंग ब्राउन्जर में क्या है। कॉन्टूरिंग हमारी डीप, जैसे हमें डीप करनी होती है फेस की कट बहुत ज़्यादा गहराई में, तो हम कॉन्टूर का यूज़ कर लेते हैं। बट आपको एक शेडो चाहिए तो आप ब्राउन्जर का इस्तेमाल कर सकते हो। ये है Purplle का ब्राउन्जर और आपको एक हल्की सी शेडो मिल जाती है इसमें, यानी फेस कट मिल जाता है आपको अच्छा सा। और नोज़ पे भी कर लेंगे इस तरीके से और साइड में भी कर लेंगे हल्का सा। उसके बाद आप लगा लेंगे ब्लशर। ब्लशर मैं यहाँ पर स्टिकर की का ही लगा रही हूँ, आपको डबल शेड में मिल जाते हैं काफ़ी अच्छे अच्छे। और इस तरीके से मैंने सब कुछ मैच करते हुए लगाया, देख सकते हो ऑरेंज और पिंक शेड है तो मैंने दोनों को मिक्स करके ही लगाया है। और उसके बाद ले लेंगे हाइलाइटर। हाइलाइटर भी मैं यहाँ लगा रही हूँ मिस क्लेयर का, और मैंने आपको लिंक दिया है इससे भी अच्छा हाइलाइटर का, स्विस ब्यूटी का है, आपको वो और ज़्यादा अच्छा लगेगा क्योंकि इसमें थोड़ी सी लाइटिंग कम थी तो मुझे फिर भी मैंने लगाया और आप देख सकते हैं, और उसमें थोड़ी ज़्यादा अच्छी है। अपने हाईलाइट हाइलाइटर पार्ट पे लगा लेंगे इस तरीके से। और उसके बाद लगा रही हूँ मैं आई लैशेज़, ये देख सकते हैं ज़्यादा लॉन्ग नहीं लगाए है, बिल्कुल नेचुरल लगाई है ताकि makeup में कुछ भी ओवर ना दिखाई दे। और उसके बाद फिर से लगा लेंगे मस्कारा इस तरीके से, फिंगर की हेल्प से लगा सकते हैं ताकि ऊपर कहीं भी टच ना हो। और फिर से एक बार अपना लिक्विड लाइनर लगाएंगे या जेल लाइनर लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। मैं दोबारा से एक बार लिक्विड लाइनर लगा रही हूँ ताकि जो आपने आईलैशेज लगाई है उसके बीच में जो हमारा लाइनर कम दिखाई देता है, आप तो दोबारा से एक बार ज़रूर अप्लाई करिएगा। और मोटा या पतला आप अपने अकॉर्डिंग लगाइएगा, मैं अपने तरीके से makeup कर रही हूँ। ये देख सकते हैं आइज़ लुक कितना अच्छा लग रहा है, सिंपल एकदम, और काफ़ी जल्दी भी हुआ और काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। तो ऐसा नहीं कि आप तीन तीन चार चार शेड लगा दें और आप अभी स्टार्टिंग कर रहे हैं तो आप कंफ्यूज हो जाएँ। उसके बाद लिप बाम हमने लगा लिया था, तो मैं यहाँ पर पेंसिल का यूज़ नहीं कर रही हूँ, मैं डायरेक्ट लिप शेड लगा रही हूँ। और जैसे कि हम लगाते हैं, आपको प्रोफेशनल में जाके और ज़्यादा दिखाऊंगी कि किस किस तरीके से कर सकते हैं। यहाँ पर लिप शेड मैंने थोड़ा सा एच डी लिया है, आप नॉर्मल में देखना चाहते हैं तो मैंने लिंक दे दिया है NY Bae का भी, कम बजट का है वो। और ये है Purplle का ultra H D velvet lip shade, और ये शेड मुझे बहुत अच्छा लग रहा था इन पे, और इनकी साड़ी से मैच भी हो रहा था। इनकी साड़ी है ऑरेंज और पिंक शेड में, तो काफ़ी अच्छी लग रही थी। और आप देख सकते हैं पूरे makeup का लुक जो आया है आपके सामने, ये देख सकते हैं। हाँ, इनका माउथ एरिया आपको थोड़ा सा लग रहा होगा कि अभी भी ग्रे है, लेकिन इससे भी ज़्यादा प्रोफेशनल में जाते तो इनका जो माउथ एरिया था वो थोड़ा ग्रे है। तो जब ग्रे एरिया होता है तो वहाँ पर हमें पिंक कलर कलर करेक्शन करना होता है। बट मैं प्राइस के अकॉर्डिंग ही makeup करती हूँ, तो मैं इतना टाइम वेस्ट करती तो और ज़्यादा चार्ज होते। अगर ब्राइड होती तो उसके अकॉर्डिंग करती, नेचुरल light makeup था तो मैंने उसके अकॉर्डिंग कलर करेक्शन आपको दिखाई है, ठीक है। और ये makeup लुक आप देख सकते हो सामने, लिप शेड, आई शेडो सभी कुछ इनके साड़ी के साथ मैच हो रहा है। और makeup भी आप सामने ही देख सकते हैं। स्टार्टिंग में आपने मेरी क्लाइंट का फेस देखा था और आप देख सकते हैं फीचर्स बहुत अच्छे थे इनके। तो आप और ज़्यादा makeup करके उनको उभार सकते हैं। अगर मैं इनका बहुत ज़्यादा फेयर लुक कर देती तो ज़्यादा अच्छा नहीं लगता। तो आप नेचुरल लेके चलेगा। उसके बाद makeup Fixer कर लेंगे स्विस ब्यूटी का और उसके बाद बिंदी लगा दिया। और जितने भी प्रोडक्ट मैंने यहाँ पर यूज़ किए हैं सभी प्रोडक्ट आपको पर्पल डॉट कॉम पे इजीली मिल जाते हैं। मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ऐप डाउनलोड करके ले सकते हैं कोई भी प्रोडक्ट। और टेन परसेंट मिलता है मेरे कूपन कोड से। मेरा कूपन कोड है गेट हंड्रेड। पूछते रहते हैं कि मैम प्रोडक्ट कहाँ से लें। अभी आज सुबह मैं पोस्ट देख रही थी तो कमेंट था किसी का कि प्रोडक्ट कहाँ से लें, तो प्लीज़ एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक करिएगा और उसके बाद मुझसे पूछिएगा। हाँ, आपको कुछ डाउट होता है तो वो क्लियर कर सकते हो अपना। और थोड़ा सा मैंने सिंपल सा ही हेयर डू किया था क्योंकि इनको सर पे पल्लू रखना है। अगर पल्लू नहीं रखना होता तो थोड़ा सा एडवांस कर देती, बट सर पे पल्लू रखना है तो इसीलिए मैंने ये हेयर स्टाइल किया था। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा, makeup tutorial अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया और अच्छा लगे, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।